अगर आप अपने आसपास के गांव और कस्बों के बारे में जानना और देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें आपके अपने YouTube channel nomad ankit को। अगर वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। और इस वक्त हम मौजूद हैं सालोन से जायस जाने वाली सड़क पर बने Sai nadi के पुल पर। तो हमने सोचा क्यों ना आप लोगों को भी दिखाया जाए। दरअसल हम पुल की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं Sai nadi की। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सई उतर गोमती नहाए, चौथे दिवस अवधपुर आए। जी हाँ मित्रों, ये वही Sai nadi है जिसका उल्लेख हमारे सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ रामचरितमानस में मिलता है, जहाँ एक और देश के कई हिस्सों में गंगा और यमुना अपना रौद्र रूप धारण करके तबाही मचा रही हैं, वहीं दूसरी ओर Sai nadi का आलम ये है मानो अब विलुप्त होने की कगार पर हो। हालांकि बीते कुछ दिनों में Sai nadi का जलस्तर थोड़ा बहुत बढ़ा है। हरदोई के भिजवान झील से निकली Sai nadi 715 किलोमीटर का सफ़र तय करने के बाद जौनपुर के राजघाट पर गोमती में जा मिलती है। इस पूरे सफ़र में Sai nadi Hardoi, रायबरेली, प्रतापगढ़ और जौनपुर जिले से होकर गुजरती है। अपने धार्मिक महत्व के साथ नदी उन लाखों भारतीयों के लिए एक जीवन रेखा है जो इसके तट पर रहते हैं और अपने दैनिक उपयोगिता के लिए इस पर निर्भर हैं। भगवान न करे कभी ऐसा हो, किंतु अगर Sai nadi कभी विलुप्त हुई तो उत्तर प्रदेश का एक बड़ा हिस्सा इससे बुरी तरह प्रभावित होगा। क्या आप यहाँ से कभी गुजरे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक नई वीडियो।